Namaste friends, मैं Dr. Renuka और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हमारे शरीर के सबसे बड़े ऑर्गन या सबसे बड़े हिस्से की केयर कैसे करना चाहिए। हाँ, स्किन या त्वचा हमारे शरीर का सबसे बड़ा ऑर्गन है या सबसे बड़ा हिस्सा है। आज हम बात करने वाले हैं ऐसे उपायों के बारे में जो स्किन को हेल्दी बनाए रखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और यदि दोस्तों आपने इन उपायों को अच्छे से फॉलो किया तो आप बहुत सारी स्किन की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले यह समझ लीजिए कि हम हमारी स्किन या त्वचा की केयर दो तरीके से कर सकते हैं। नंबर वन, अंदर से मीन्स प्रॉपर डाइट वगैरह लेके, और नंबर टू, बाहर से मीन्स हाइजीन मेंटेन करके। पहले हम यह समझते हैं कि हम स्किन की केयर बाहर से कैसे कर सकते हैं। नंबर वन इसमें यह होता है कि यदि आपकी स्किन पे, आपके फेस पे एक्ने हो गए हैं तो उन्हें हाथ नहीं लगाना चाहिए, उन्हें पॉप आउट नहीं करना चाहिए या फोड़ना नहीं चाहिए, उससे इन्फेक्शन बढ़ जाता है और फोड़ने से जो नाखून के निशान पड़ जाते हैं वह बहुत दिन तक नहीं जाते हैं। दोस्तों, फेस या चेहरे की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है तो उसे बहुत रगड़ कर नहीं पोंछना चाहिए, उससे स्किन बहुत ड्राई हो जाती है और वहाँ एक्जिमा होने के चांसेस या दूसरी स्किन डिजीज़ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। फेस के अलावा बॉडी की पूरी स्किन का भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि प्रॉपर नमी नहीं मिलने के कारण, प्रॉपर मॉइस्चराइज़र नहीं मिलने के कारण वहाँ की स्किन ड्राई हो जाती है और वहाँ इचिंग होने लगती है या खुजली होने लगती है, जिससे कि स्किन डिजीज़ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। शरीर का एक और हिस्सा अवॉइड किया जाता है अंडर आर्म्स और अराउंड जेनाइटल्स, बल्कि इन हिस्सों पर इन्फेक्शन होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं, क्योंकि इन हिस्सों पे हेयर ग्रोथ ज़्यादा होती है, इसलिए वहाँ पर नमी ज़्यादा होती है और वहाँ पर fungal infection जैसे दांत, खाज, खुजली होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए इन हिस्सों को प्रॉपरली ड्राई करने के बाद ही कपड़े पहनना चाहिए और यदि वर्कआउट करते हैं या खेलते हैं तो उसके बाद भी शरीर को ड्राई करके ही कपड़े पहनना चाहिए या बदलना चाहिए। नंबर पाँच है, जिनको पसीना ज़्यादा आता है उनको भी ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। वर्कआउट या खेल कर आने के बाद नहाना चाहिए या कपड़े ज़रूर बदलना चाहिए।
नंबर छः, फेस पर बहुत सारे केमिकल कॉस्मेटिक्स लगाने से बचना चाहिए, ये हमारे फेस को अनहेल्दी बना देते हैं। नंबर सेवन, फेस को बार-बार वॉश नहीं करना चाहिए, उससे फेस की जो स्किन होती है वो ड्राई हो जाती है और वहाँ खुजली चलने लगती है। और कभी-कभी फेस ड्राई होने के कारण सेबेशियस ग्लैंड ज़्यादा ऑयल सिक्रेट करने लगती हैं, जिससे कि वहाँ एक्ने हो जाते हैं। फेस केवल दो या तीन बार वॉश करना चाहिए, सुबह नहाते वक्त, रात को सोने के पहले और यदि कहीं बाहर जाते हैं तो लौटने के बाद। नंबर आठ, चेहरे को वॉश करने के लिए केमिकल फेस वॉश की बजाय घर के डीआईवाई जैसे कि बेसन, मुल्तानी मिट्टी, रोज़ वाटर, मिल्क आदि का उपयोग करना चाहिए, जिससे चेहरे की फ्रेशनेस बनी रहती है। नंबर नाइन, एक और कॉमन चीज़ देखी गई है कि लोग कहीं बाहर जाते वक्त फेस पे कपड़ा बांधते हैं तो उस कपड़े को या तो गाड़ी की डिक्की में डाल देते हैं और फिर उसी कपड़े को, गंदा कपड़े को वो बांध लेते हैं, या फिर एक दूसरे से कपड़े को एक्सचेंज भी कर लेते हैं। इससे स्किन इन्फेक्शन बहुत जल्दी स्प्रेड होता है दोस्तों। नंबर टेन, बाहर निकलने के पहले स्पेशली गर्मियों के दिनों में सनस्क्रीन यूज़ करना चाहिए दोस्तों। ये आपको सन रेज से, अल्ट्रावायलेट रेज से आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है। अभी हमने बात करी बाहरी तरीकों की कि कैसे हम हमारे स्किन को हेल्दी बनाए रख सकते हैं। अब हम बात करेंगे इंटरनल वे, मींस आंतरिक तरीके क्या हैं जिससे हम हमारी स्किन को हेल्दी बना सकते हैं। इसमें नंबर वन पे है कि हमें प्रॉपर डाइट लेना चाहिए। Fried food, oily food, refined food और पैकेज फूड, इन सबको रिप्लेस करके हमारे खाने में homemade food, green salad, vegetable salad, fruit salad, इन सबको इंक्लूड करना चाहिए। नंबर टू, शरीर में पानी की कमी होने के कारण भी स्किन की डिजीज़ हो जाती हैं, इसलिए बॉडी को हाइड्रेटेड रखना चाहिए। और वाटर वाले फ्रूट जैसे वाटरमेलन है और सिट्रस फैमिली के फ्रूट्स है जैसे ऑरेंज है, ये सब खाना चाहिए। नंबर तीन, ज़्यादा शुगर या सॉल्ट खाने से भी ब्लड इम्प्योर हो जाता है और शरीर में त्वचा में खुजली चलने लगती है। Number four, do exercise daily. Exercise करने से शरीर में पसीना आता है, त्वचा के पोर खुल जाते हैं, जिससे कि एक्स्ट्रा ऑयल रिलीज हो जाता है और हमारी स्किन हेल्दी हो जाती है। नंबर पाँच, स्ट्रेस से भी बॉडी में ऐसे हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं जो स्किन को अनहेल्दी बना देते हैं, इसलिए स्ट्रेस फ्री लाइफ जीना चाहिए, प्रॉपर स्लीप लेना चाहिए, योग करना चाहिए, मेडिटेशन करना चाहिए।
दोस्तों, जो ये डूज एंड डोंट्स मैंने आपको बताए हैं, ये घर के बड़े आपको कभी ना कभी बताते रहते हैं, पर आप इनको रिलीजियसली फॉलो नहीं करते, इसलिए स्किन की समस्या बढ़ जाती है। इसी के साथ मैं यहाँ वीडियो एंड करती हूँ और मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। दोस्तों, यदि आपको मेरा यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please like, share and subscribe my video, my channel. Thank you.